दोस्तों, विज्ञान ने खूब तरक्की कर ली है। आज विज्ञान के बिना कुछ संभव नहीं है। मगर आपने कभी सोचा है कि जहाँ सूखा पड़ता है वह विज्ञान की मदद से कृत्रिम barish संभव हो पाई है, जिसे cloud seeding कहते हैं। आप यह सुनकर जरूर हैरान हुए होंगे। आपके जिज्ञासा के जवाब हम इस वीडियो में देने के प्रयत्न करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपको नया सीखने की जिज्ञासा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कोई टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो कमेंट जरूर कीजिए। कृत्रिम barish का आइडिया कैसे आया? साल अठारह सौ इक्यानवे की बात है। उस समय यू एस में वेदर प्रयोग में लुइस गेटमैन नाम के जर्मन इंजीनियर काम कर रहे थे। प्रयोग के बाद बादलों का तापमान कम करने के लिए लिक्विड और सॉलिड रूप में कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करने का विचार प्रस्तुत किया गया। उन्नीस सौ तीस में अल्फ्रेड वेगनर, टोर बर्जनर और वॉल्टर फाइंडिस ने यह सिद्धांत दिया कि बर्फ के क्रिस्टल बादलों पर छोड़े जाए तो उनका तापमान कम होकर barish कर सकता है। कृत्रिम वर्षा का प्रयोग उन्नीस सौ छियालीस में विसन सेल्फर और इरविन लॉयड मुरई ने एयरक्राफ्ट आइसिंग मतलब कि बर्फ जमने की वजह से विमान का वजन बढ़ना जैसी थियोरी पर प्रयोग कर रहे थे। तभी उनको अचानक आइडिया आया और वैज्ञानिक बर्नार्ड वॉन कुट के साथ कृत्रिम barish का प्रयोग किया। लैब में चौदह जुलाई उन्नीस सौ छियालीस को नमक, मिट्टी, सिल्वर आयोडाइड से प्रयोग कर थियोरी बनाई गई। तेरह नवंबर उन्नीस सौ छियालीस को विसन सेल्फर ने थियोरी की साबिती के लिए विमान में एक पॉइंट पाँच किलोग्राम सूखी बर्फ लेकर न्यूयॉर्क के पहाड़ों के पास बादल पर छिड़काव किया। प्रयोग के आधे घंटे में बादल से थोड़ी मात्रा में barish हुई। इस तरह कृत्रिम वर्षा का प्रयोग सफल हुआ। कृत्रिम varsad कराने के लिए मौजूदा पद्धति। सबसे प्रचलित पद्धति में नमक, सिल्वर आयोडाइड और ड्राई आइस को मिलाया जाता है। ड्राई आइस का तापमान माइनस अठहत्तर डिग्री सेल्सियस है, जिसको हवा की उल्टी दिशा में विमान से बादलों के ऊपर छिड़काव किया जाता है, जिससे बादलों में barish का बूंदों का निर्माण हो जाता है। दो हज़ार इक्कीस में यूनाइटेड अरब अमीरात ने ड्रोन की मदद से बादलों को इलेक्ट्रिक चार्ज देकर barish करवाई थी। किन किन देशों ने यह पद्धति उपयोग की है? उन्नीस सौ तिरासी में तमिलनाडु और दो हज़ार आठ में आंध्र प्रदेश में सूखे से बचने के लिए कृत्रिम barish करवाई गई थी। चीन के बीजिंग में दो हज़ार आठ में ओलंपिक के पहले कृत्रिम barish करवाई गई थी। उसके अलावा सूखे से जूझ रहे अरब देशों ने यह टेक्नोलॉजी का स्वीकार किया है।